इस वीडियो से हम 2D के एलिमेंट्स बनाना शुरू करेंगे। 3D Max में सिर्फ 3D पर काम ही नहीं होता, इसमें कुछ चीज़ें हैं जो 2D से बनाकर फिर हम उसको 3D में कन्वर्ट करते हैं। मतलब कि ये नहीं है कि सब चीज़ 3D से ही बनाएंगे, हम लाइन वगैरह बनाकर भी उसको 3D में यूज़ कर सकते हैं। तो उसके लिए हम यहाँ पर देखेंगे कॉमन पैनल में हम सबसे पहले इसमें लाइन बनाना सीखेंगे। तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे कॉमन पैनल में, और जहाँ पर हम यहाँ पर ज्योमेट्री बना रहे थे उसके ही बराबर में यहाँ पर होता है शेप्स। इस पर क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ पर 2D की कमांड्स दिखाएगा। ये जितनी भी कमांड्स हैं ये एक लाइन बेस कमांड है, 3D की कमांड नहीं है। जैसे लाइन, रेक्टेंगल, सर्कल, इलिप्स वगैरह वगैरह, ये सब 2D की कमांड है। तो हम इसमें सबसे पहले लाइन बनाना सीखेंगे, बाकी सब उसी तरह से बनते हैं, मतलब उनकी जो प्रॉपर्टीज़ है वो उसी तरह की से है। तो हम लाइन से शुरू करेंगे। तो सबसे पहले मैं इसको टॉप व्यू पोर्ट को फुल कर लेता हूँ ऑल्ट डब्लू प्रेस करके। उसके बाद हम यहाँ पर क्लिक करेंगे लाइन बनाने के लिए। लाइन पर क्लिक किया, क्लिक करने के बाद हम लाइन बनाएंगे। जहाँ पर भी हमें लाइन बनानी है हम अपना कर्सर लेके आएंगे और क्लिक करेंगे। जैसे हम ऑटोकैड में बनाते हैं, क्लिक किया लाइन बनी, दूसरा क्लिक किया फिर लाइन बनी, तीसरा क्लिक किया फिर लाइन बनी, चौथा क्लिक किया लाइन बनी। इस तरीके से हम लाइन बना सकते हैं। तो जब हम इसको उसी पॉइंट पर लाकर क्लिक करेंगे जहाँ से हमने बनाना शुरू करा था, यहाँ पर जब हम लाकर क्लिक करेंगे तो ये डायलॉग बॉक्स ओपन होकर आएगा। आपको लाइन क्लोज करनी है तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे यस, तो ये इससे क्लोज हो जाएगी। अगर आप स्ट्रेट लाइन बनाना चाहते हैं हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल, जैसे हम ऑटोकैड में काम करते हैं और वहाँ पर हम ऑर्थो ऑन करते हैं, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम शिफ्ट बटन इसमें प्रेस करेंगे। जैसे मैंने क्लिक किया, अब मैंने शिफ्ट बटन अगर मैं प्रेस करता हूँ तो लाइन बिल्कुल सीधी हो जाती है। अगर शिफ्ट बटन छोड़ दूंगा तो लाइन ऐसे हो जाएगी, अगर प्रेस करूँगा तो सीधी हो जाएगी, हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल। ये वर्टिकल है इस तरीके से और ये हॉरिजॉन्टल। तो अगर आप शिफ्ट बटन छोड़ देंगे तो आप किसी भी तरीके से लाइन बना सकते हैं, और जब शिफ्ट बटन प्रेस कर लेंगे तो हम लाइन को हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल ही बना सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर क्लिक किया बन गई, फिर क्लिक किया बन गई, और फिर यहाँ पर क्लिक किया बन गई, और फिर ऐसे क्लिक किया और यहाँ पर इसको क्लोज यस। कमांड से बाहर आने के लिए राइट क्लिक करेंगे तो ये हमने लाइन बनाई। अभी आप देखेंगे मैंने एक लाइन ये बनाई और एक लाइन ये बनाई, तो ये अलग कलर में शो कर रहा है और ये अलग कलर में शो कर रहा है। ऐसा क्यों है? तो इसकी सेटिंग्स हम चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर क्लिक करेंगे, जो एक कलर का एक बॉक्स सा बना हुआ नज़र आ रहा है, इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर ये कलर बॉक्स ओपन आएगा। तो हम यहाँ से कोई भी कलर बाय डिफ़ॉल्ट चूज़ कर सकते हैं, जिसमें मैंने वाइट कलर चूज़ करा लिया और इसको बंद करा दिया मैंने असाइन रैंडम कलर्स।
इसका क्या मतलब है, अगर ये चेक बॉक्स ऑन रहेगा तो जितने भी हम एलिमेंट्स बनाते जाएंगे सबका अलग अलग कलर आएगा। अगर इसको हटा देंगे तो फिर जो हमने कलर ले रखा है वही कलर में बनेगा, बाकी हम बाद में चेंज कर सकते हैं हर एलिमेंट का कलर को। तो जब हम बनाएंगे तो जो भी हम चीज़ बनाएंगे वो वाइट कलर में बनेगी, या जो भी हम यहाँ से कलर लेंगे उस कलर में बनेगी। और अगर असाइन कलर को रखेंगे, असाइन रेंडर कलर्स, तो वो हर एलिमेंट का अलग कलर दिखाएगा। तो मैंने यहाँ पर वाइट कलर को लिया और ओके बटन पर क्लिक करा दिया। तो अब जो भी चीज़ हम बनाएंगे वो वाइट में ही बनेगी। कोई भी चीज़ बनाने से पहले हम यहाँ पर भी देख सकते हैं जो कलर शो हो रहा है वो उसी कलर में बनेगी। तो मैं इनको सिलेक्ट करके दो मैंने बनाई थी लाइंस, इनको मैं डिलीट कर देता हूँ। अब हम लाइन बनाते हैं। तो लाइन बनाने से पहले हमारे पास कुछ यहाँ पर पैरामीटर हैं। मैं इसको थोड़ा सा ऐसे कर लेता हूँ, इसमें ज़्यादा पैरामीटर्स हैं। जैसे यहाँ पर देखें नीचे, सबसे पहले यहाँ पर है बनाने का तरीका, कैसे हम बनाएंगे। तो यहाँ पर देखें इनिशियल टाइप कॉर्नर, कॉर्नर यहाँ पर हमें ने चूज़ कर रखा है। तो जब हम बना रहे हैं लाइन इस तरीके से, तो ये कॉर्नर यानी कि जो इनके जो पॉइंट का जो हम लाइन क्लिक करके बना रहे हैं तो ये बिल्कुल एकदम कॉर्नर से बन रही है, मतलब इसमें कोई गोलाई वगैरह नहीं है, स्मूथ नहीं है। अगर हम यहाँ पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर देखें नीचे, बाद में चेंज करेंगे इसको, यहाँ पर देखें ड्रैग टाइप, यानी कि अगर हम क्लिक करके ड्रैग करें तो क्या होगा, बीजियर। बीजियर का मतलब क्या होता है, जैसे मैंने यहाँ पर क्लिक करके और ड्रैग किया तो ये इस तरीके से बनेगी। और अगर क्लिक करके हम ड्रैग नहीं करेंगे तो कॉर्नर बनेगी, क्लिक करके ड्रैग करेंगे तो ये बीजियर का ऑप्शन है। बीजियर क्या होता है अभी हम बताएंगे इसको। मैं यहाँ पर क्लिक करके इसको क्लोज करा देता हूँ। यस, बीजियर क्या होता है, अगर आपने फोटोशॉप वगैरह में भी होता है बीजियर, तो अगर मैं इसको यहाँ पर सेलेक्ट करूँ, इस लाइन को सेलेक्ट करूँ, सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर क्लिक करें मॉडिफाई, और यहाँ पर देखें जो लिखा हुआ है वर्टेक्स, इस पर क्लिक करें। वर्टेक्स का मतलब क्या होगा, जो ये लाइन के जो पॉइंट्स हैं जहाँ जहाँ पर हमने क्लिक करके बनाया है, इनको हम वर्टेक्स बोलते हैं। तो हम हर वर्टेक्स को ऐसे सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखें जो कॉर्नर है उस पर कुछ नहीं दिखा रहा, लेकिन जहाँ पर मैंने स्मूथ किया था, ड्रे क्लिक करके ड्रैग किया था, अगर मैं उसको सिलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पर ये एक ऐसे बना हुआ रहा है। इसको हम बीजियर बोलते हैं, यानी कि कंट्रोल है। अगर हम इसको पकड़ के ऊपर नीचे करेंगे तो ये जो आर्क है इस छोड़ मतलब इस पर फ़र्क पड़ेगा। अगर हम इसको करके दिखाऊं मैं आपको, यहाँ पर क्लिक करूं मैं इस पर मूव पर, और मैं इसका जो पॉइंट है इस तरीके से इसको मैं एडजस्ट कर सकता हूं बाद में। तो इस चीज़ को बीजियर बोलते हैं जिसमें ये होता है।
तो ये तो होता है यहाँ पर वर्टेक्स। वर्टेक्स पर क्लिक करके हम किसी भी वर्टेक्स को सिलेक्ट कर सकते हैं। अभी देखें, अगर मैं ड्रैग भी कर रहा हूँ तो लाइन सिलेक्ट नहीं हो रही, सिर्फ वर्टेक्स ही सिलेक्ट हो रहे हैं। दूसरा ऑप्शन होता है इसमें यहाँ पर सेगमेंट। सेगमेंट क्या होगा, पॉइंट से पॉइंट के बीच में जो लाइन है उसको हम सेगमेंट बोलते हैं। जैसे अगर मैं सिलेक्ट करूं, यहाँ पर क्लिक करके सेगमेंट और इसको सिलेक्ट करूं तो ये लाइन को ही सिर्फ सिलेक्ट करेगा, पॉइंट को नहीं सिलेक्ट करना। अब पॉइंट सिलेक्ट नहीं हो रहा, जो सिलेक्टेड चीज़ होती है वो रेड कलर में हो जाती है। अगर मैं यहाँ पर क्लिक करूँ पॉइंट पर तो ये पॉइंट को सिलेक्ट करेगा। जैसे अभी पॉइंट रेड कलर के हो गए और जो लाइन है वो हमारी वाइट है। और अगर मैं यहाँ सेगमेंट पर क्लिक करूँ तो ये लाइन को सिलेक्ट करेगा, ना कि वर्टेक्स को। और अगर इस पर क्लिक करूं मैं एसपी लाइन पर, एसपी लाइन का मतलब ये पूरी लाइन, अगर मैं इस पर लाकर क्लिक करूं, ये जितने भी इसमें सेगमेंट हैं सबको सिलेक्ट करेगा। अगर हम क्लिक करेंगे तो ये पूरे को सिलेक्ट करेगा। तो ये तीन चीज़ें हैं, सेगमेंट, वर्टेक्स, सेगमेंट और एसपी लाइन। तो इस तरीके से हमने लाइन बनाई। अभी हम और बनाते हैं लाइन। हम यहाँ पर क्लिक करेंगे लाइन और यहाँ पर हम देखेंगे इनिशियल टाइप कॉर्नर था, अब हम यहाँ पर करते हैं स्मूथ और नीचे कुछ चेंज नहीं करते हम। तो जब यहाँ पर क्या होगा, जब हम क्लिक करके ऐसे बनाएंगे तो ये स्मूथ बनेगी, जैसे हम ऑटोकैड में एसपी लाइन बनाते हैं। और अगर क्लिक करके ड्रैग करेंगे तो वो ही काम करेगा बीजियर। अगर हम क्लिक करके ड्रैग करेंगे तो यहाँ पर बीजियर काम करेगा। और हम यहाँ पर लाकर क्लिक करेंगे, क्लोज, यस। अगर हम यहाँ पर क्लिक करें, ड्रैग करने के बाद भी कॉर्नर रहे और इनिशियल टाइप भी कॉर्नर रहे, तो जब हम क्लिक करके बनाएंगे तो ये कॉर्नर बनेगा। लेकिन अगर क्लिक करके हम ड्रैग करेंगे, अभी मैं क्लिक मैंने प्रेस कर रखा है और मैं ड्रैग कर रहा हूँ इस तरीके से माउस को, तो ये कॉर्नर ही रहेगा, स्मूथ नहीं बनेगा। तो ये यहाँ पर हम इन तरीके से इसमें बना सकते हैं। अगर मैं यहाँ पर करूँ स्मूथ ड्रैग करके, तो यहाँ पर जब बनाएंगे इस तरीके से, अगर क्लिक करके बनाएंगे तो कॉर्नर आएगा क्योंकि हमने यहाँ पर कॉर्नर को सिलेक्ट कर रखा है। और अगर क्लिक करके ड्रैग करेंगे तो स्मूथ आएगा क्योंकि हमने यहाँ पर स्मूथ को सिलेक्ट कर रखा है। तो जब हम क्लिक करके ड्रैग करेंगे तो ये स्मूथ आएगी इस तरीके से। और अगर ड्रैग नहीं करेंगे तो ये कॉर्नर को दिखाएगा। और क्लोज करना है तो यस। तो इस तरीके से हमने ये लाइन बनाई। देखो हमने कलर सेट किया था वाइट, तो हर चीज़ हर बार वाइट में ही बन रही है। अगर डिलीट करना चाहते हैं, राइट क्लिक करें कमांड से बाहर आने के लिए, उसके बाद सिलेक्ट करें जो भी डिलीट करना है, सिलेक्ट करके डिलीट। तो इस तरीके से हम लाइन बनाते हैं। इसमें ये जो मैंने तरीका बताया है लाइन ड्रैग करने का बताया। उसके बाद यहाँ पर होता है कीबोर्ड एंट्री। अगर मैं इस पर क्लिक करूँ, ये कीबोर्ड एंट्री की कमांड है।
तो जब अगर हम यहाँ पर देंगे x ज़ीरो, वाई भी ज़ीरो और z भी ज़ीरो, अब यहाँ पर क्लिक करेंगे ऐड पॉइंट, तो हमारा पॉइंट यहाँ पर ऐड हो गया। जहाँ पर ये गिज्मो बना हुआ रहा है रेड कलर का, ये हमारा ज़ीरो ज़ीरो कोऑर्डिनेट है यहाँ पर, यहाँ पर ऐड हो गया। अगर मैं यहाँ पर दूँ x दस, वाई ज़ीरो और z भी ज़ीरो, तो ये x direction में दस मीटर चलेगा, जो भी हमारी यूनिट होगी उसमें जाएगा। और जब हम यहाँ पर क्लिक करेंगे ऐड पॉइंट, तो ये देखें इस पर आ गया। अगर मैं यहाँ पर दूँ वाई दस, तो क्या होगा, x तो दस है ही हमारे पास, हमने यहाँ पर दस दिया x यानी कि इसमें, और y दस तो यहाँ पर आएगा। ऐड पॉइंट करेंगे तो यहाँ पर चला जाएगा ऐसे। और अगर हम यहाँ पर दें x ज़ीरो और y दस, ऐड पॉइंट पर क्लिक करेंगे तो ये आ जाएगा। और फिर से हम ज़ीरो ज़ीरो करेंगे तो ये देगा। तो इस तरीके से हम कीबोर्ड एंट्री से भी बना सकते हैं। और जेड डायरेक्शन भी अगर डालेंगे तो ये जेड डायरेक्शन में भी जाएगा। तो जिस डायरेक्शन में भी हम बनाना चाहते हैं इसको बना सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने लाइन को बनाना सीखा, लाइन को हम किन तरीक़ों से बना सकते हैं, माउस के ज़रिए और कीबोर्ड के ज़रिए। तो आप इसको प्रैक्टिकली करके देखें और जो भी क्वेश्चन है आप कमेंट में लिख सकते हैं। डिस्कशन ग्रुप को, जो हमारा Facebook का डिस्कशन ग्रुप है उसको ज्वाइन कर लें, वहाँ से आप क्वेश्चन आंसर कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। चैनल को ज़रूर Subscribe करें, वीडियो को शेयर करें, गरीबों की मदद करें, साफ़ सफाई का ध्यान रखें। Thank you.